2024 में देवशयन एकादशी, जिसे हरिशयनी एकादशी कहा जाता है, कितनी तारीख को आपको व्रत धारण करना है, पारण का शुभ मुहूर्त, कुछ श्रेष्ठ उपाय, नियम, पूजा विधि, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में होगी जो कि आपके बहुत काम की है। तो ध्यान से सुनिएगा, आपसे अनुरोध है अंत तक बने रहिएगा। जैसे आप जानते होंगे, इस दिन कहा जाता है श्रीहरि विष्णु चिरनिद्रा में चले जाते हैं और समस्त सृष्टि का संचालन कार्यभार मेरे महादेव को समर्पित कर देते हैं और महादेव ही इस सृष्टि का संचालन करते हैं और धरती पर भ्रमण करते हैं। और सावन का पवित्र महीना भी अपने आप में अब थोड़े समय बाद शुरू हो ही जाता है। एकादशी का दिन अपने आप में श्री हरि विष्णु को समर्पित श्रेष्ठ दिन है। कहा जाता है इस दिन किए गए कोई भी श्रेष्ठ जो उत्तम कार्य होते हैं वह हमारे पितरों को भी सुख प्रदान करते हैं और हमारे जीवन में श्री हरि विष्णु की असीम कृपा प्राप्त करवाते हैं। व्रत नहीं भी करते हैं तो कुछ श्रेष्ठ कार्य जरूर से करें। जैसे हमारे क्षेत्र में कहा जाता है, अगर आपके क्षेत्र में भी ऐसा कहा जाता है तो आप भी कर लीजिएगा। कहा जाता है इस दिन तुलसी माता, क्योंकि सावन का महीना है, स्वयं ही रोपित हो जाती है, घर पर तुलसी माँ को रोपित करना चाहिए। और जो यह चातुर्मास के दिन होते हैं ना, चार महीनों में विधि विधान से इनका पूजन करना चाहिए। जब देवउठनी ग्यारस आती है तो इसी तुलसी का विवाह कर कर हमें विदा करना चाहिए, दान करना चाहिए। तो आपके क्षेत्र में भी अगर ऐसा कहते हैं तो आप देवशयनी एकादशी के दिन आवश्यक रूप से तुलसी का पौधा घर लाकर रोपित करें, विधि विधान से चार महीने इनका पूजन करें और जो है श्रीहरि विष्णु की यह कृपा प्राप्त तो करवाता ही है। साथ ही आपके प्रश्न आते हैं कि दीदी तो जब तुलसी विवाह करेंगे तो कौन सी तुलसी का हम जो है दान करें, तो यही तुलसी का दान हमें करना होता है। ऐसा हमारे क्षेत्र में कहते हैं। आ, सभी की चीज़ें जो है अलग अलग होती है, हालांकि सभी क्षेत्रों के अनुसार होती हैं, तो आप इस तरह से कर सकते हैं। अब देवशयनी एकादशी आपका व्रत कब करना है? देवशयनी एकादशी का व्रत आपको 17 जुलाई दिन बुधवार के दिन करना है। बहुत शुभ और दुर्लभ संयोग हो रहे हैं। उदया तिथि है और साथ ही एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 16 जुलाई की रात आठ बजकर तैंतीस मिनट और एकादशी तिथि समाप्त होगी 17 जुलाई रात नौ बजकर दो मिनट के आसपास। ऐसे में अपने आप में बहुत श्रेष्ठ और दुर्लभ संयोग हो रहे हैं। अब सत्रह को आप व्रत करेंगे तो अठारह जुलाई को अपने व्रत को खोलेंगे तो अठारह जुलाई के दिन सुबह पाँच बजकर पैंतीस मिनट से सुबह के समय ही आठ बजकर बीस मिनट के आसपास आपको अपने व्रत का पारण कर लेना चाहिए। इस तरह यह तो व्रत की जानकारी थी। अब आपको कैसे अपनी दिनचर्या और उपाय करने हैं ध्यान से सुनिए। सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्त में आपको जल्दी उठ जाना है। बुधवार का दिन है तो हरे या पीले या लाल रंग के कपड़ों का चयन करें, इच्छा आपकी है। बुध ग्रह से संबंध रखता है हरा रंग, तो हरे रंग का चयन कर सकते हैं। गंगाजल और तुलसी की लकड़ी को नहाने के पानी में आपको घुमा लेना चाहिए और उसी से स्नान करना चाहिए। कहा जाता है ओम नमो भगवते वासुदेवाय महामंत्र का जाप कर कर जो व्यक्ति तुलसी की लकड़ी को घुमाकर अपने स्नान में नहा लेता है, मन कर्म वाणी से कोई पाप कर्म हुए हैं तो वह पूर्ण रूप से खत्म हो जाते हैं।
ऐसा शास्त्र वर्णन कहता है। तो आप सभी को यह कार्य भी कर लेना है। सूर्य नारायण भगवान को इसके बाद जल देना है। जल के लोटे में आप सभी को आवश्यक रूप से पितरों के लिए इस दिन अगर कोई हम कार्य करते हैं ना, जैसे एकादशी तिथि पर आप दान पुण्य पूजा पाठ उपवास या कोई नियम लेते हैं तो पितरों को भी यह सुख प्रदान करते हैं। तो जल के लोटे में थोड़ा काला तिल, लाल चंदन आपको डालना चाहिए, लाल फूल भी डालना चाहिए और ओम घृणी सूर्याय या ओम सूर्य देवाय नमो नमः कहते हुए आपको सूर्य नारायण भगवान को तांबे के लोटे से अर्घ देना चाहिए। तत्पश्चात तुलसी माँ में दीप लगाएं, जल ना चढ़ाएं, इस बात का ध्यान रखें। और तुलसी पत्र भी आपको एकादशी तिथि शुरू हो जाएगी उस समय से नहीं तोड़ना है, इस नियम का आप ध्यान रखिएगा। तत्पश्चात अपने घर के मंदिर में विधि विधान से साफ सफाई कर कर पूजन करें। इस दिन जो महादेव के शिवलिंग पर आप जल का लोटा समर्पित करेंगे वह साफ स्वच्छ घर से आपको भर कर ले जाना है और महादेव के मंदिर में माता पार्वती की नानी माँ स्वधा स्वधा स्वधा, जो कि तीन बार आपको बोलना है शिवलिंग में जल चढ़ाने में, क्योंकि जो स्वधा है वह देवी पार्वती मैया की नानी कही जाती है और पितरों की जो है रानी कही जाती है, पितरों की मतलब रक्षण करने वाली होती है, ऐसा गुरुजी बताते हैं और ऐसा शास्त्र में भी वर्णित है। तो जो जल का लोटा लेंगे उसमें कुछ नहीं डालना, साफ स्वच्छ तरीके से एकादशी तिथि है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय Shree Shivay नमस्तुभ्यं मंत्र का जाप करें और जो है ओम श्री पितृदेवाय नमः कहते हुए स्वधा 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 तीन बार बोलकर शिवलिंग पर आपको एकादशी तिथि पर जल चढ़ाना चाहिए। फिर गोलबत्ती का घी का दीपक लगाकर महादेव की सरल सी आराधना करें। पितृदोष इत्यादि की परेशानी से जूझ रहे हैं तो आप सभी आवश्यक रूप से स्वधा स्रोत जो कि बारह श्लोक का आता है उसका भी पाठ कर सकते हैं। यह भी श्रेष्ठ कार्यों के स्वरूप में जाना जाता है। तो इस तुलसी एकादशी के दिन अर्थात हरिशयनी एकादशी के दिन आपको यह कार्य भी करना चाहिए। साथ के साथ आप सभी के प्रश्न आते हैं कि दीदी एकादशी व्रत के दिन हमें बाल धोने चाहिए या नहीं, तो आप सभी को बता दूं कि तुलसी एकादशी हो या किसी भी जब व्रत त्योहार का दिन होता है तो बाल नहीं धोने चाहिए। इसके पीछे साबुन शैम्पू तो पूर्ण रूप से नहीं लगाना चाहिए। हाँ, मासिक धर्म की स्थिति है तो आप बाल धो सकते हैं, परंतु आपको बाल धोने से बचना चाहिए क्योंकि केमिकल युक्त साबुन शैम्पू आते हैं जिस कारण से हमारा व्रत खंडित हो जाता है। तो आपको यह ध्यान रखने योग्य बात करनी है अपने जीवन में। इसके साथ साथ आप जानते होंगे यह दिन अपने आप में चमत्कार के स्वरूप में देखा जाता है। इस दिन आपको अगर पीपल वृक्ष की पूजा कर सकते हैं, पीपल वृक्ष की जड़ में कच्चा दूध काले तिल मिलाकर अगर आप दीपक लगा देते हैं अपने पितरों का स्मरण कर कर, श्री हरि विष्णु का ध्यान कर कर, तो यह भाग्य की रेखाओं को चमकाता है और तमाम तरह के दोषों से जीवन को मुक्त करने वाला होता है। तो यह कार्य भी आप कर सकते हैं। साथ के साथ घर पर विराजमान लड्डू गोपाल या श्री हरि विष्णु की कोई प्रतिमा फोटो है तो आप सभी को जो शंख है ना, जो कि माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है, शंख में दूध भरकर तुलसी पत्र डालकर, गौ माता का कच्चा दूध है तो अति उत्तम है। ओम श्री विष्णवे नमः या ओम नमो भगवते वासुदेवाय या श्री हरि विष्णु से समर-, संबंधित कोई भी सरल से मंत्र का स्मरण ध्यान करते हुए अगर आप लड्डू गोपाल का तुलसी पत्र, शंख और दूध से अभिषेकम कर देते हैं तो भाग्य चमक जाता है, ऐसा शास्त्रों में वर्णित है। तो आप सभी को इस दिन कोशिश करनी है कि आप शंख में दूध भरकर तुलसी पत्र डालकर आवश्यक रूप से जो है विशेष तौर पर जो श्री हरि विष्णु की प्रतिमा फोटो है उस पर जल जरूर से चढ़ाएं। तो यह भी एक उपाय के स्वरूप है जो आप कर सकते हैं। साथ के साथ आप सभी को इस दिन एक समय का भोजन ब्राह्मण देवता को जरूर से दान में देना है। कहा जाता है एकादशी पर किया गया दान पुण्य पूजा पाठ बहुत अधिक परिवार को सुख देता है और पितरों की भी असीम कृपा दिलवाता है। साथ के साथ इस दिन दीपदान करें। तुलसी माता में दीपक, घर के दरवाजे पर दीपक, माँ अन्नपूर्णा के नाम का रसोई घर में दीपक, तुलसी के साथ साथ केला वृक्ष और पीपल के साथ साथ बेलपत्र, यह स्थान पर्याप्त रहेंगे अगर आप दीपदान कर सकते हैं तो। ओम नमो भगवते वासुदेवाय महामंत्र का एक माला का जाप करें, भाग्य खुल जाएगा। एकादशी व्रत का पाठ करें। महादेव के दिन आ रहे हैं, छोटी छोटी चीज़ों को अपने घर पर लाकर संग्रहित करें। जितना संभव हो इस दिन श्री हरि विष्णु की आराधना पूजा पाठ, अगर आपके यहाँ जिस तरह से देव सुलाए जाते हैं उस तरह से वह प्रक्रिया भी आप कर सकते हैं। करने का प्रयत्न करें, लाभ मिलेगा। जितना संभव हो एकादशी तिथि पर भगवान का चिंतन, ध्यान, भजन, स्मरण में अपना समय व्यतीत करें। धीरे धीरे जो मैं वीडियो लेकर आऊँगी वह देवशयनी एकादशी उपाय से संबंधित होंगे जो आप कर सकते हैं। अभी के लिए जो जानकारी थी आप सभी इनमें से कोई सरल उपाय चुनिएगा, करने का प्रयत्न कीजिएगा। इसे विशेष तौर पर प्रभु के चिंतन स्मरण का दिन जाना जाता है और इस दिन से सभी शुभ काम बंद हो जाते हैं। Shree Shivay नमस्तुभ्यम। ओम नमो भगवते वासुदेव।